जय माता दी दोस्तों। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार मंगलवार के दिन को ही हनुमान जी का जन्म हुआ था, इसलिए मान्यता है कि मंगलवार के दिन विशेष मंत्रों का जाप करने से हनुमान शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। जो लोग मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा अर्चना करते हैं, उनके सभी संकट हनुमान जी हर लेते हैं। कहते हैं कि अगर मनुष्य के जीवन में किसी भी प्रकार का दुख, कष्ट या फिर बाधा उत्पन्न हो रही हो तो इस दिन कुछ विशेष मंत्रों का जाप करने से उसे अपनी सभी परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। और आज की इस वीडियो में हम आपको हनुमान जी का एक ऐसा अचूक मंत्र बताने जा रहे हैं, जिसे अगर आपने सुन भी लिया तो यकीन मानिए आपके जीवन से सभी प्रकार की बाधाएं हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी और आपका जीवन सुख और खुशियों से भर जाएगा। साथ ही धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा भी आपके ऊपर बनी रहेगी। लेकिन उससे पहले हम आपको आपके जीवन से जुड़ी कुछ विशेष बातें बताने जा रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मंगलवार का महत्वपूर्ण दिन मंगल शास्त्र से संबंधित है, जिसे साहस, बल, ऊर्जा, जमीन, भाई, मकान आदि का कारक माना जाता है। जिन लोगों की कुंडली में मंगल दोष होता है वो भी इस दिन हनुमान मंत्र का जाप करके इस दोष के बुरे प्रभाव से बच सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में मंगल शुभ स्थिति में नहीं होता तो उसे शारीरिक और मानसिक शक्ति नहीं मिलती है। इतना ही नहीं, उसे रक्त से संबंधित रोग भी हो जाते हैं और साथ ही घर में गृह कलेश, धन की कमी होने लगती है। इन सभी समस्याओं का एकमात्र उपाय है हनुमान कवच, जो अपने आप में ही भगवान हनुमान का स्वरूप है, जिसको स्वयं भगवान श्री राम द्वारा रचा और पढ़ा गया है। इस हनुमान कवच का पाठ स्वयं राम ने रावण से युद्ध करते समय किया था। ये हनुमान कवच अपने आप में भगवान की शक्ति रखने वाला है। इसके प्रभाव से बड़ी से बड़ी परेशानी तुरंत खत्म हो जाती है। हनुमान कवच मंत्र को शक्ति ग्रह कहते हैं और ये हर प्रकार के टोने टोटके और रोगों से हमारी रक्षा करता है, इसलिए वह काले जादू को भी बड़ी आसानी से पराजित कर देता है। यदि आप किसी से परेशान हैं या फिर कर्ज से परेशान हैं, आपको किसी भी मंगलवार के दिन इस हनुमान कवच को धारण करना चाहिए। यकीन मानिए, मात्र 24 घंटे के अंदर हनुमान जी की कृपा के साथ ही आपकी हर समस्या टल जाएगी, फिर चाहे वह समस्या आपकी धन से जुड़ी हुई क्यों ना हो। दोस्तों, इस कवच में इतनी शक्ति होती है कि इसे धारण करने के बाद आप सकारात्मक ऊर्जा से अपने आप को भरा हुआ महसूस करते हैं। साथ ही इसके प्रभाव से आपके सभी दुख दर्द, कष्ट, रोग सभी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। दोस्तों, अब जानते हैं इसे धारण करने की विधि क्या है। हनुमान कवच को धारण करना बहुत ही सरल है। आप किसी भी मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में जाएं और हनुमान जी के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाएं। उसके बाद हनुमान जी को बूंदी के लड्डू का भोग लगाएं। उसके बाद सिद्ध हनुमान कवच पर हनुमान जी के पैरों से सिंदूर लेकर उसे लगा लें और 11 बार ओम श्री हनुमंते नमः इस मंत्र का जाप करके इसे अपने गले में धारण कर लें। दोस्तों, ऐसा करने से 24 घंटे के अंदर ही आपकी सभी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। आपके रुके हुए काम, ग्रह कलेशों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। साथ ही आपकी जो भी मनोकामना होगी वह शीघ्र ही पूरी हो जाएगी और धीरे धीरे जहां आपका पैसा रुका था वह वापस आने लगेगा और धन के नए नए मार्ग खुलने लगेंगे और सफलता आपके समीप आने में देर नहीं करेगी। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।